जय हिंद। इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं tractor के बारे में। समझते हैं tractor का इतिहास, किस प्रकार से tractor को बनाया गया, कब बनाया गया, किसने बनाया था, आखिर उसका मतलब क्या था, मोटिव क्या था tractor को बनाने का। अब तो हमें कहीं तक समझ में आ रहा है कि tractor को किस लिए बनाया गया था, खेती करने के लिए बनाया गया था। हालांकि पहले भी इसका पर्पज़ यही था कि हम tractor को बना रहे हैं तो उसको खेती करने के पर्पज़ से ही बनाएंगे। तो जब से मनुष्य ने इस धरती पर जन्म लिया है, मनुष्य का इस धरती पर जन्म लगभग कहीं कहीं पे आपको दो लाख साल पहले और कहीं कहीं पर आपको तीन लाख साल पहले मिलता है। इसका एग्जैक्ट आंसर नहीं पता है क्योंकि मैं उस टाइम था नहीं, ना तो आप थे। तो जब से मनुष्य ने इस धरती पर जन्म लिया है तब से आज तक और आगे भी वो नए नए इन्वेंशन को करता रहता है। मनुष्य का दिमाग एक खुराफाती होता है, वो हर समय उसके मन में खुराफात चलती रहती है। जब मनुष्य ने इस धरती पर जन्म लिया था तब से लेकर आज तक और आगे भी खोजें करता रहेगा, क्योंकि ये जो खोजें हैं ना, ये एक इच्छा के अनुसार हैं, इच्छा के जैसी हैं। जिस प्रकार मनुष्य की इच्छा कभी खत्म नहीं होती है, हमारी इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती, आपकी इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती हैं, वैसे ही इन्वेंशन कभी खत्म नहीं होंगे, ना हुए थे, ना हुए हैं और ना होने की संभावना है। क्योंकि जब मनुष्य ने जन्म लिया था, आज के लगभग दो तीन लाख साल पहले जब जन्म लिया था, तब कुछ भी नहीं था, उसके पास कुछ भी नहीं न था। तो धीरे धीरे उसने अपने आप को आगे बढ़ाया, उसने अपने शरीर को ढकना स्टार्ट किया, फिर उसने आग की खोज की, आग की खोज की पूरा पाषाण काल में, तो उस वो भी एक इन्वेंशन था। तो जब से जन्म लिया है तब से इन्वेंशन पे इन्वेंशन करता ही जा रहा है। फिर धीरे धीरे उसने औजार बनाने सीखे और फिर धीरे धीरे पहिए का आविष्कार किया। पहिए का आविष्कार किया तो उस वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा आने जाने में उसको आसानी होने लगी। जब उसने पहिए का आविष्कार कर लिया तो गाड़ियां बना ली, वही खींचने वाली <laughs> गाड़ियां बना ली, तो उस पर बैठ के या उनको जानवरों की मदद से खिंचवाता था। तो वो धीरे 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 अपने आप को अपग्रेड करता गया और वो अपने जीवन को इजी बनाता गया। तो ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी सबसे पहले steam engine को बनाया गया। steam engine को सबसे पहले किसने बनाया था? सेवरी ने बनाया था। ये कब बनाया था? वो सोलह सौ अट्ठानवे में पहला भाप का इंजन बनाया गया था। लेकिन तब ये उतना ज़्यादा चलन में नहीं था। जब इन्होंने इस इंजन को बनाया था तो अब इतना उसका ज़्यादा चलन नहीं था, क्योंकि तब कोई इनसे वाकिफ नहीं था, कोई जानता नहीं था कि ये क्या चीज़ है, हमारे जीवन में इसका क्या उपयोग रहेगा। तो सबसे पहला इंजन सोलह सौ अट्ठानवे में किसने? सेवरी ने बनाया था। वो पहला भाप इंजन था। जब इन्होंने पहला भाप इंजन बना दिया तो उसके बाद आए न्यूकोमन भैया।
ये आए तो इन्होंने कब काम करना स्टार्ट कर दिया? इन्होंने काम करना स्टार्ट किया था सोलह में। सोलह में इन्हों ये लग गए थे इस इंजन को बनाने में। सोलह से जब लगे तो इनकी खोज चलती रही सत्रह तक। लेकिन इसी बीच सेवरी दांव खेल गए। अब दांव क्या ये खेले, ये तो लगे थे पहले से। जब ये पहले से लगे थे तो इन्होंने इसके इनके कुछ टेक्नो टेक्नोलॉजी को कॉपी कर लिया। जब इन्होंने इनकी कुछ टेक्नोलॉजी को कॉपी कर लिया तो इन्होंने सोलह सौ अट्ठानवे में ही इंजन बना दिया। तो इन्होंने इंजन भाप इंजन तो बना लिया, लेकिन इसका उपयोग इन्होंने किया कुछ ही छोटे तौर पर किया। तो इन्होंने कहा, जब इन्होंने दे दिया स्टेटमेंट कि हम तो इंजन बना लिए, इन्होंने कहा अच्छा तुम बना लियो, तुम छोटा बनाए हम तुमसे बड़ा बनाएंगे। ये लग गए, फिर ये लगे रहे लगे रहे लगे रहे। फिर इन्होंने सत्रह सौ ग्यारह में, लगभग सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में इन्होंने एक शुद्ध साध इंजन का आविष्कार कर लिया, इसी भाप इंजन का आविष्कार कर लिया, जिसका उपयोग ये कुओं से पानी निकालने, कुओं से पानी निकालने और कुछ छोटे छोटे कामों में इनका उपयोग करते रहे। जब ये छोटे तौर पर इसका इस्तेमाल करते रहे तब इनके इंजन को देखा जेम्स वाट ने, ये आ गए। जब इन्होंने इनके इंजन को देखा तो इनके इंजन से इन्होंने भी टेक्निक ले ली। जब इन्हों इन्होंने टेक्निक ले ली तो इनके आविष्कार से ही इनके आविष्कार को मदद मिली, इनके द्वारा ही इनको मदद मिली। किसको? जेम्स वाट को। जब इसके द्वारा इनको मदद मिली तो इन्होंने सत्रह सौ पैंसठ में एक भाप इंजन का आविष्कार कर दिया था। तो इस प्रकार से भाप के इंजन का निर्माण हुआ धीरे धीरे। सबसे पहले सेवरी ने सोलह सौ अट्ठानवे में दे दिया, हालांकि इससे पहले लग गए थे न्यूकोमन भाई साहब जो सोलह सौ तिरसठ से लगे थे और ये सत्रह सौ उनतीस तक लगे रहे। लेकिन इसी बीच दांव खेल गए सेवरी। सेवरी ने सोलह सौ अट्ठानवे में अपना इंजन दे दिया, लेकिन इन्होंने जो इंजन दिया तो वो कुछ काम का था। इन्होंने छोटे तौर पर इस्तेमाल किया। इन्होंने ये कहा कि हम तो इंजन बना लिए हैं, लेकिन इन्होंने कहा हम इंजन बनाए भी हैं और उससे काम भी ले रहे हैं। फिर इनकी टेक्निक को कॉपी किया जेम्स वाट ने, तो इन्होंने जो इंजन दिया वो सत्रह सौ पैंसठ में दिया। जब इन्होंने इतने दिन के बाद इतने दिन के बाद जब इन्होंने इंजन दिया तो उसमें ये अपग्रेड कर दिए, अपग्रेड कर दिए तो उसमें पावर ज़्यादा मिलने लगी। तो धीरे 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 उसका उपयोग होता रहा। फिर एक भाई साहब थे जो जो खेती से ज़्यादा अटैच थे, जिनके पास ज़्यादा ज़मीन थी और वो खेती करते। एक भाई साहब थे रिचर्ड ट्रेविथिक। ट्रेविथिक के पिताजी खेती करते थे तो ये भी खेती ही करते थे। तो एक बार इनके पिताजी बीमार हो गए। जब इनके पिताजी बीमार हो गए तो इनके घर वालों ने इन्हें भेज दिया खेत को जोतने के लिए। अच्छा, जो पहले खेती होती थी वो इतना ज़्यादा एडवांस नहीं थी और मशीनरी उपलब्ध नहीं थी। जब मशीनरी उपलब्ध नहीं थी तो वहाँ पर खेती जानवरों की मदद से ही करती थी। खेतों की जुताई जो होती थी वो जानवरों के मदद से ही की जाती थी, जानवरों का उपयोग करते थे। और वहाँ पर जो हल और जो जितनी भी सामान्य थी वो लगभग लकड़ी की ही थी। तो इनसे बोला गया कि आप जाइए खेत जोत के आइए।
अब खेत ज़्यादा बड़ा था, खेत था बहुत बड़ा, और इनको भेज दिया गया किस हल हल से इनसे बोल इनसे बोला गया कि आप जाइए हल से खेत को जोत के आइए जानवरों की मदद से। अच्छा, इनके में इतनी ज़्यादा कैपेबिलिटी थी नहीं कि ये हल को खींच सके, तो जानवरों से ही खिंचवाते थे। तो इनसे बोला गया कि आप जाइए और खेत जोत के आइए। ये ये बोले हमारा मन नहीं है, हम नहीं जाएंगे खेत जोतने। अच्छा, मन इनका किस लिए नहीं था, इनको जाना था अपनी बबूनी से मिलने। तो इन्होंने मना तो किया पहले, बोले कि हम नहीं जा पाएंगे, हमारे पास टाइम नहीं है, हमको जाना है बाहर। लेकिन घर का प्रेशर था तो इनको जाना पड़ा। और जब ये चल दिए खेत को जोतने तो ये सोचे कि हम जा रहे हैं अभी और लगभग दो तीन घंटे में जोत के इसको चले आएंगे। लेकिन खेत था ज़्यादा और जोतना किससे था, हल से। हल में वही एक होता था फार जिसकी सहायता से मिट्टी को पलटते थे, और जो उससे ज़्यादा एडवांस थे उसमें तीन थे। तो कितना जोत कितना लेके चलेंगे, बहुत ज़्यादा, इतना इतना ज़्यादा तो जानवर खींच भी नहीं पाएंगे जो बहुत बड़ा रख दें। तो ये गए खेत को जोतने, तो वहाँ पर इनको टाइम लगा और इनकी जो बबुनी थी वो इंतज़ार कर रही थी। उसने इनको टाइम दिया था बारह बजे का टाइम दिया, बारह बजे बोले आ जाइएगा, लेकिन इनको टाइम नहीं मिला। ये कहाँ बिजी थे अपना खेत जोतने में, ये खेत जोत रहे थे। और जब ये खेत जोत रहे थे तो इनका टाइम हो गया खिलाफ, इनका इनको सुबह से लेकर शाम हो गई खेत को जोतते जोतते। जब सुबह से शाम हो गई तो इन ये मिल नहीं पाए। अच्छा, जब ये मिल नहीं पाए तो इनके दिमाग में एक खुराफात चलने लगी कि हम ऐसी मशीन बना देंगे जिससे हम रात में भी खेत को जोत सकें। और इनको भी मेहनत पड़ती थी क्योंकि धूप होती थी कस के उस टाइम, तो ये उनको भी चलना पड़ता था साथ साथ में, और जानवरों को भी बहुत ज़्यादा थकान लगती थी। तो जब ये सब इन्होंने ये सब देखा तो इन्होंने सोचा कि यार मशीन ऐसी बनाई जाए या हम ऐसा कुछ काम करें जिससे हमें आसानी हो जाए, टाइम की बचत हो, मेहनत कम लगे। तो फिर इन्होंने धीरे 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 करके इनके इन सभी के इन आविष्कारों को कॉपी किया और इनके आविष्कार से ही भाप से चलने वाला पहला इंजन या यूँ कह लें pahla tractor 1812 ईस्वी में बना दिया। इनकी मेहनत खैर रंग ला गई। इन्होंने सोचा कि यार हम तो मिल नहीं पाए हैं, लेकिन हम ऐसा काम कर दें अगर किससे मिल अगर किसी से मिलना हो हो तो वो अपने उस काम को थोड़ा सा आगे बढ़ा दे, वो रात में भी जोत सके, ऐसी हम मशीन बना दे रहे हैं। तो इन्होंने इसका आविष्कार कर दिया 1812 में, रिचर्ड ट्रेविथिक ने पहला भाप का इंजन, पहला भाप का tractor बना दिया। अच्छा, ये जो बनाया गया था तो ये कृषि के उद्देश्यों से ही बनाया गया था क्योंकि ये मिल नहीं पाए थे।
घर वालों का प्रेशर था, तो इन्होंने कृषि के उद्देश्यों से इंजन को बना दिया। फिर धीरे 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 जब इनकी टेक्नोलॉजी पहले बनाए थे तो इनकी टेक्नोलॉजी कुछ लो थी, लेकिन उस टाइम तो एडवांस थी। तो फिर उसके बाद जब समय बीतता गया बीतता गया बीतता गया, फिर उसके बाद जॉन ट्रेविथिक की टेक्नोलॉजी को देखा जॉन फ्रोलिक ने। जॉन फ्रोलिक ने इनसे कहा कि आपने जो tractor बनाया है यह बहुत अच्छा काम किया है, हम आपकी प्रशंसा करते हैं। तो इन्होंने कहा यार धन्यवाद प्रशंसा करने के लिए। कहा अच्छा, लेकिन एक बात है, जो आपने tractor बनाया है तो ये जो आउटपुट है ये कम देता है, हमको लगता है ये कहीं ना कहीं इसमें जो वर्क आउटपुट मिलता है, जो जो काम देता है ये कहीं ना कहीं कम देता है। तो इन्होंने सोचा यार कि हाँ हमको भी लगता है कि कुछ काम देता है, कुछ कम देता है। तो जो जॉन फ्रोलिक थे ये इनसे ज़्यादा होशियार थे, तो इन्होंने इनसे कहा कि ऐसा करिए, आप हमारी इसमें कुछ मदद कीजिए जिससे हम एक एडवांस tractor को बना सकें। तो ट्रेविथिक साहब ने कहा ठीक है, आप अगर ऐसा करना चाहते हैं तो हम आपकी पूरी सहायता करेंगे, हमसे जितना हो सकेगा हम आपकी मदद करेंगे, और ऐसा करिए आप एक नया बनाने में लग जाइए। तो ये इनकी टेक्नोलॉजी को कॉपी कर लिए। अच्छा, जो इनकी टेक्नोलॉजी थी तो ये भाप पे थी, लेकिन इन्होंने कहा कि आप जो भाप का tractor चलाते हैं इसमें कोयले को ले जाने की ज़रूरत रहती है। आपको जब बरसात में चलाना होगा तो जब बारिश होगी, आप खेत जोत रहे होंगे तो उस टाइम कोयला भीग जाएगा। तो इन्होंने कहा यार आप बात तो ठीक कहते हैं। बोले फिर क्या किया जाए, ऊपर छतरी उतरी तान देंगे, बचा लेंगे। <laughs> तो उन्होंने कहा इससे जब अरे थोड़ा दिमाग लगाइए, इससे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। तो इन्होंने सोचा यार हाँ ये भी बात सही है आपकी, कोयला जलता है तो धुआं निकलता है, कार्बन निकलता है। तो इन्होंने कहा तो अब क्या किया जाए, आप बताइए कुछ, आखिर आप आए हैं तो अपनी भी टेक्नोलॉजी दीजिए इसमें, फर्जी हमसे आए हैं बात करने। तो उन्होंने कहा हाँ यही तो बात है, हम इसीलिए तो आए हैं आपके पास कुछ नया ही करने। तो बोले बताओ क्या करना है। तो इन्होंने कहा आपने जो tractor बनाया है वो भाप से चलता है, जिस जिसको भाप बनाने में जरूरत पड़ती है कोयले की, कोयले की जरूरत पड़ती है आपको। तो उन्होंने कहा हाँ कोयले की पड़ती है, तो क्या करें। तो इन्होंने कहा आप कोयले को छोड़िए, कोयले को छोड़िए, आप हमारी मदद करिए, हम बनाते हैं पेट्रोल से चलने वाला tractor, हम बनाते हैं पेट्रोल से चलने वाला tractor. तो बोले अरे यार ये कैसे पॉसिबल है। तो उन्होंने कहा थोड़ा सा दिमाग लगाइए, हम बना देंगे, अभी हमारी थोड़ी सी मदद करिए और हमारा पास दिमाग वह है, हम अपना दिमाग लगा के इसको बना देंगे। तो इन्होंने कहा अच्छा अगर आपके पास दिमाग है तो बनाइए फिर। तो इन्होंने इनसे कुछ मदद ली, क्योंकि इन्होंने सारी संरचना डिजाइन की थी या उस पर वर्क किया था। तो इन्होंने कहा हम पेट्रोल से चलने वाला tractor बनाएंगे। कहा अच्छा पेट्रोल से चलाने वाला, ये पॉसिबल है? तो इन्होंने कहा हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, बस हमारी थोड़ी सी मदद करिए और आपका भाप से चलता है, हम उसको वहीं पर पेट्रोल से बन चलने वाला बना देंगे या गैसोलीन से चलने वाला बना देंगे। कहे अच्छा। तो इन्होंने उनकी मदद की। जब मदद की तो इन्होंने बना दिया फिर पेट्रोल से चलने वाला tractor, और यही tractor गैसोलीन से भी चलता था। गैसोलीन और पेट्रोल से इन्होंने चलने वाला tractor को बना दिया। जब इन्होंने tractor को बना दिया और उसको लेके आए खेत जोतने के लिए, अब इन्होंने अपना एक tractor खड़ा किया जो भाप से चलता था, और इन्होंने अपना tractor खेत में खड़ा किया जो इनका चलता था पेट्रोल और गैसोलीन से। जब दोनों एक ही खेत में खड़े हुए लेकिन तो बोले अच्छा चलिए आपने बनाया था भाप से चलने वाला, हम बना दिए पेट्रोल से चलने वाला, हम तुमसे कम थोड़ी है। तो उन्होंने कहा अच्छा ज़्यादा कूदिए नहीं, हमने भी आपकी मदद की है। तो कहा हाँ हाँ ठीक। तो बोले आओ चलो मिलान कर लेते हैं कि किसका tractor ज़्यादा तेज चलता है और किसका ज़्यादा वर्क आउटपुट देता है। इन्होंने कहा अच्छा चलो चल करते हैं फिर। तो फिर ये लेके गए, तो वहाँ पर बरसात, उसी टाइम बरसात होने लगी, तो उनका जो कोयला था tractor में रखा हुआ जिससे वो स्टीम बनाते थे, तो उनका कोयला तो गया भीग। अब जब कोयला भीग गया तो वो चल नहीं पा रहा था क्योंकि स्टीम नहीं बन रही थी। लेकिन वहीं पर ये दौड़ा रहे थे, कह रहे थे आओ आओ देख रहे हो, देखो हम तो चला रहे हैं, क्योंकि इनका चलता था पेट्रोल से जो एक टैंकर में था। <laughs> तो इस प्रकार से इन्होंने जॉन फ्रोलिक ने पेट्रोल से चलने वाला इंजन बनाया, और जो रिचर्ड ट्रेविथिक थे इन्होंने 1812 में भाप से चलने वाला tractor बनाया था। लेकिन जब इनकी टेक्नोलॉजी यानी यानी फ्रोलिक की टेक्नोलॉजी जब एडवांस थी इनसे, तो इनकी टेक्नोलॉजी ही को ही कुछ लोगों ने कॉपी किया और धीरे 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 करके बहुत ज़्यादा कंपनियां आ गई, बहुत ज़्यादा लोगों ने देखा और अपनी कंपनियों को उतारा मार्केट में, जिन्होंने कहा कि हम tractor को बनाएंगे और इनसे ज़्यादा एडवांस बनाएंगे। देखिए एडवांस तो बनना ही है, जितने भी पहले की मशीनें हैं उनसे अगर अब जो अब मशीनें बनाई जाएंगी तो उनकी अपेक्षा में वो एडवांस ही रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से उनको न्यू टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। तो जो इन्होंने tractor बनाया इनसे कुछ ज़्यादा एफिशिएंट था, तो उसके बाद जो और tractor बनना स्टार्ट हुए तो वो भी उनसे ज़्यादा एडवांस हुए। इस प्रकार से ट्रैक्टरों को लेके आया गया। तो उसके साथ जो अब tractor आ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा एडवांस हैं। एडवांस होना भी बनता है क्योंकि अब जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है उनको लोग इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो tractor का इतिहास कुछ इस प्रकार से रहा है। तो I hope इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप समझ पाए। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।